पाकिस्तान आखिरकार अब आईएमएफ से कर्ज लेने जा रहा है। बुरी तरह कर्ज के जाल में फंसे पाकिस्तान को आखिरकार अब आईएमएफ से कर्ज लेना ही पड़ेगा। पाकिस्तान ने आईएमएफ से 8 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक का सबसे बड़ा कर्ज पैकेज मांगा है। ये कर्ज पाकिस्तान ने अपनी चौपट हो चुकी अर्थव्यवस्था को फिर से पटरी पर लाने के लिए मांगा है। लेकिन इस बीच खबर यह आ रही है कि बेलआउट पैकेज देने के लिए आईएमएफ पाकिस्तान के सामने एक शर्त रखने जा रहा है। पाकिस्तान के डॉन अखबार में छपी रिपोर्ट में बताया गया है कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी आईएमएफ ने बेलआउट पैकेज देने के लिए पाकिस्तान के सामने कड़ी शर्तें रख सकता है। आईएमएफ का कहना है कि वो पाकिस्तान को इन्हीं शर्तों पर लोन देगा। इन शर्तों को पूरा करने के लिए पाकिस्तान को आईएमएफ से ज्यादा कर्ज लेना पड़ेगा और कर्ज की मांग 12 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक हो सकती है, जिससे पाकिस्तान के सामने अब नई मुसीबत खड़ी हो गई है। बता दें कि पाकिस्तान आईएमएफ से इससे पहले भी 12 से ज्यादा वित्तीय पैकेज ले चुका है। अगस्त 2016 में पाकिस्तान 6.4 अरब अमेरिकी डॉलर का तीन साल का पैकेज ले चुका है, जो आईएमएफ में पाकिस्तान के कोटे का 216 प्रतिशत था। इस बीच पाकिस्तान ने आईएमएफ से कर्ज लेने के लिए संभावनाएं तलाशनी शुरू कर दी हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग पीएमएलएन के सत्ता में रहने और अंतरिम सरकार के दौरान भी इस पर चर्चा हुई थी। हालांकि फाइनल निर्णय सोमवार की रात को घोषित किया गया था, जब वित्त मंत्री असद उमर ने पुष्टि की थी कि सरकार अपने विदेशी मुद्रा संकट से पाकिस्तान को बचाने के लिए आईएमएफ जा रही है। सरकार की आईएमएफ से सहायता मांगने की इस घोषणा की भारी आलोचना हो रही है, लेकिन कर्ज में डूबे पाकिस्तान के पास इसके अलावा कोई चारा भी नहीं है। या तो वो आईएमएफ से उन्हीं की शर्तों पर कर्ज ले, नहीं तो आने वाले दिनों में पाकिस्तान में लोग भूखे मरेंगे। अब पाकिस्तान को चुनना है कि वो चाहता क्या है।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप Bharat Tak को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही लाइक कीजिए हमारे वीडियोस और शेयर कीजिए।